हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को Solar Rooftop योजना के बारे में बताने वाला हूं। अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हो तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसकी जानकारी डिटेल में step by step आज के इस वीडियो में आपको मिलने वाला है। लेकिन इससे पहले इस योजना के बारे में चलिए कुछ जानते हैं। फ्रेंड्स, दूसरे देशों के तरह हमारे देश भारत में भी सौर ऊर्जा को उपयोग करने के दिशा में बहुत सारे काम किए जा रहे हैं। जैसे बड़े बड़े प्लांट्स लगाए जा रहे हैं और इन प्लांट्स में बड़े पैमाने पर बिजली का उत्पादन किए जा रहे हैं और उपयोग में लाए जा रहे हैं। इसके साथ ही बहुत सारे प्लांट्स ऐसे हैं जो अभी भी अंडर कंस्ट्रक्शन में है। जैसे ही ये सारे प्लांट्स बनकर तैयार हो जाएंगे, इनसे भी बिजली उत्पादन करके उपयोग में लाया जाएगा। इसको और भी आसान करने के लिए सरकार के द्वारा देश के सभी राज्यों में रूफटॉप योजना का शुरुआत किया गया है। इस योजना के तहत आप अपने छतों पर सोलर पैनल लगा के बिजली का उपयोग कर सकते हो। इसका उपयोग आप घर के लिए, दुकान के लिए, स्कूल के लिए, अस्पताल के लिए या फिर किसी इंडस्ट्री में भी कर सकते हो। अगर आप इस योजना के तहत Solar Rooftop लगाओगे तो आपको लगभग 70% तक subsidy मिलेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि इससे पर्यावरण को किसी तरह का कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। अगर आप इस योजना का लाभ लेना चाहते हो तो इसके लिए आपको ऑनलाइन आवेदन करना होगा। तो ऑनलाइन आवेदन कैसे करना है, चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं। अगर आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हो तो ऑनलाइन आवेदन करने के लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर आना होगा। इस वेबसाइट पर आने के लिए लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। आपको वहां पर जाना है। वहां पर जाने के बाद दिए गए लिंक पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस लिंक पर क्लिक करोगे, आप इस वेबसाइट तक पहुंच जाओगे। इस वेबसाइट पर आने के बाद आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाना है। जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे जाओगे, आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसमें लिखा होगा अप्लाई फॉर सोलर रूफटॉप। आपको उस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। इस पेज पर आते ही आपको सभी राज्यों का नाम लिखा हुआ देखने को मिलेगा और सभी राज्यों के सामने इस योजना के लिए अप्लाई करने का लिंक आपको देखने को मिलेगा। सभी राज्यों के लिए अप्लाई करने का प्रोसेस लगभग लगभग सेम है। आप जिस राज्य के लिए अप्लाई करना चाहते हो उस राज्य के सामने वाले लिंक को क्लिक करना होगा। तो चलिए किसी एक राज्य के लिए आपको अप्लाई करके बताता हूं। तो यहाँ पर मैं आपको झारखंड राज्य के लिए कैसे अप्लाई किया जाता है ये करके बताता हूं। आप जिस भी राज्य से हो आप अप्लाई कर सकते हो। मैंने पहले ही आपको बता रखा है कि हर राज्य के लिए अप्लाई करने का प्रोसेस लगभग लगभग सेम ही है। तो झारखंड राज्य के लिए अप्लाई करने का यहाँ पर दो दो लिंक दिया हुआ है। पहला लिंक है झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड और दूसरा लिंक है Tata steel utilities and infrastructure service limited का। तो चलिए आपको झारखंड बिजली वितरण निगम लिमिटेड के लिए अप्लाई करने का प्रोसेस बताते हैं। तो अप्लाई करने के लिए आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा।
जैसे ही आप इस लिंक पर क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। अगर आपने इसके लिए पहले ही रजिस्ट्रेशन करके रखा है तो आप अपना यूजर नेम और पासवर्ड को यहाँ पर फिल करके इस स्क्वायर बॉक्स में टिक करके आपको ये साबित करना है कि आप एक रोबोट नहीं हो। इसके बाद आप लॉगिन पर क्लिक करके आगे का प्रोसेस कर सकते हो। अगर आपने अपना पासवर्ड भुला दिया है और आप रिकवर करना चाहते हो तो यहाँ पर दिए हुए ऑप्शन के थ्रू आप अपना पासवर्ड रिकवर कर सकते हो। इसके साथ ही अगर आप अपना मोबाइल नंबर अपडेट करना चाहते हो तो यहाँ से आप अपडेट कर सकते हो। और रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको न्यू यूजर पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। इसमें आपको अपना first name, last name, email ID, mobile number और डिस्ट्रिक्ट फिल कर लेना है। इसके बाद इस स्क्वायर बॉक्स में आपको टिक करना है। ये सब फिल करने के बाद आपको रजिस्टर पर क्लिक करना है। जैसे ही आप रजिस्टर पर क्लिक करोगे, आपके मोबाइल पर और आपके ईमेल आईडी पर आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड एसएमएस के थ्रू और मेल के थ्रू मिलेगा। इसके साथ ही यहाँ पर आपको एक लिंक देखने को मिलेगा जिस पर लिखा है क्लिक here for login. आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। इस पेज पर आने के बाद आपको एसएमएस या मेल पर जो भी यूजर नेम और पासवर्ड मिला है उसे यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद आपको इस स्क्वायर बॉक्स पर टिक करना होगा और लॉगिन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। इस पेज पर आने के बाद आपको तीन चार ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। उसमें से पहला ऑप्शन न्यू कनेक्शन एलटी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आपके सामने एक नया पेज खुलकर आ जाएगा। इस पेज पर आपको लिखा हुआ दिखेगा अप्लाई फॉर न्यू कनेक्शन, यानी कि यहीं से नए कनेक्शन के लिए आपको अप्लाई करना है। यहाँ पर सबसे पहले आपको एप्लीकेशन टाइप सेलेक्ट करना होगा, जैसे कि इंडिविजुअल या ऑर्गेनाइजेशन। तो आप जिसके लिए अप्लाई करना चाहते हो आप उसे सेलेक्ट कर लोगे। इसके बाद आपको आधार कार्ड का नंबर या पैन कार्ड का नंबर फिल करना होगा। इसे फिल करने के बाद आपको अपना नाम फिल करना होगा। अपने नाम में से सबसे पहले आपको फर्स्ट नेम, उसके बाद आपको अपना लास्ट नेम फिल करना है। नाम फिल करने के बाद आपको अपने फादर का नाम या फिर अपने हस्बैंड का नाम फिल करना है। इसके बाद आपको अपना जेंडर सेलेक्ट करना है। जेंडर सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना कॉन्टैक्ट नंबर फिल करना है। कॉन्टैक्ट नंबर फिल करने के बाद होल्डिंग नंबर फिल करना है। होल्डिंग नंबर फिल करने के बाद प्लॉट नंबर फिल करना है। प्लॉट नंबर फिल करने के बाद खाता नंबर फिल करना है। खाता नंबर फिल करने के बाद आपको लोकेलिटी सेलेक्ट करना है। तो आप जिस भी लोकेलिटी से हो आप उसे सेलेक्ट कर दें। इसके बाद आपको कम्युनिकेशन एड्रेस फिल करना है। इसमें सबसे पहले आपको हाउस नंबर, प्लॉट नंबर या परमाइश नंबर यानी कि परिसर नंबर फिल करना है। इसे फिल करने के बाद आपको अपने स्ट्रीट का या अपने गली का नाम फिल करना है। इसके बाद आपको एरिया या कॉलोनी फिल करना है। एरिया या कॉलोनी फिल करने के बाद आपको अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करना है। तो आप जिस डिस्ट्रिक्ट के लिए इस योजना का लाभ उठाना चाहते हो आप उस डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर सेलेक्ट कर दें।
डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना पिन नंबर फिल करना होगा। इसके बाद आपसे ये पूछा जाएगा कि जहां पर आप कनेक्शन करवाना चाहते हो वो एड्रेस और कम्युनिकेशन एड्रेस, क्या ये दोनों एड्रेस सेम है? अगर ये दोनों एड्रेस सेम है तो यहाँ पर दिए हुए स्क्वायर बॉक्स में आपको टिक करना होगा। जैसे ही आप इस स्क्वायर बॉक्स पर टिक करोगे, नीचे का सारा एड्रेस बॉक्स ऑटोमेटिकली फिल हो जाएगा। और अगर ये दोनों एड्रेस अलग-अलग है तो आपको इस स्क्वायर बॉक्स पर टिक नहीं करना है और आपको कनेक्शन एड्रेस फिल करना है। कनेक्शन एड्रेस फिल करने के बाद आपको लैंडमार्क फिल करना है। अगर आप लैंडमार्क फिल करते हो तो इसके जरिए आप तक आसानी से पहुंचा जा सकता है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको सप्लाई इंफॉर्मेशन फिल करने के लिए कहा जाएगा। तो इसमें सबसे पहले आपको प्लॉट साइज फिल करना है। प्लॉट साइज फिल करने के बाद आपको कवर्ड एरिया फिल करना है। इसके बाद आपको सप्लाई का कैटेगरी सेलेक्ट करना है। तो आप जिस कैटेगरी का सप्लाई चाहते हो आप उसे सेलेक्ट कर दें। इसके बाद आपको सब कैटेगरी सेलेक्ट करना होगा। तो बीपीएल कंज्यूमर के लिए D S one A, rural consumer के लिए डी एस वन बी, इस तरह से कैटेगरी वाइज पार्टीशन किया हुआ है। तो इसमें से आप जिस कैटेगरी पर आते हो आप उसे सेलेक्ट कर दें। इसके बाद आपको कनेक्शन टाइप सेलेक्ट करना होगा। तो आप परमानेंट, टेम्पररी, प्रोविजनल, इन तीनों में से जिस टाइप का कनेक्शन चाहते हो उसे आप सेलेक्ट कर दो। इसके बाद आपको परिसर सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। तो आप जिस परिसर के लिए कनेक्शन करना चाहते हो उसे सेलेक्ट कर दो। इसके बाद आपको पर्पस ऑफ सप्लाई सेलेक्ट करना होगा कि आप किस पर्पस के लिए कनेक्शन करवाना चाहते हो, तो आप उसे सेलेक्ट कर दें। इसके बाद आपको टोटल लोड फिल करना होगा। तो आप जितने लोड के लिए कनेक्शन लेना चाहते हो उस लोड को यहाँ पर फिल कर दें। इसके बाद आपको एरिया बोर्ड सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। तो जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने सारे एरिया बोर्ड खुलकर आ जाएंगे। आप जिस एरिया बोर्ड के लिए कनेक्शन करना चाहते हो आप उसे सेलेक्ट कर दें। इसके बाद आपको सर्कल सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। इसे भी आप यहाँ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पर डिवीजन सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा, तो आप अपना डिवीजन यहाँ पर सेलेक्ट कर लें। इसके बाद आपको सब डिवीजन सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। सब डिवीजन को भी सेलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके डिवीजन में जितने सब डिवीजन है वो खुल जाएंगे, आपको उसमें से एक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको दो बात इंडिकेट करने के लिए कहा जाएगा, जिसमें से पहला ये है कि क्या ये सारा काम आप अपने से करवाना चाहते हैं। अगर आप अपने से करवाना चाहते हैं तो येस को सेलेक्ट करें और अगर अपने से नहीं करवाना चाहते हैं तो नो को सेलेक्ट करें। दूसरा बात यह है कि क्या आप अपना सीईए अप्रूव्ड मीटर अपने से लगवाना चाहते हैं। अगर आप अपने से लगवाना चाहते हैं तो येस को क्लिक करें और नहीं तो नो को क्लिक करें। इसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए कहा जाएगा। तो सबसे पहले आपको अपना रिसेंट फोटोग्राफ अपलोड करना है। इसके बाद आइडेंटिटी के लिए आपको अपना कोई भी आइडेंटिटी कार्ड यहाँ पर अपलोड करना होगा और जिस आइडेंटिटी कार्ड को आप अपलोड करोगे उसे यहाँ पर सेलेक्ट भी कर देना है। इसी तरह से यहाँ पर आपको ऑनरशिप का प्रूफ अपलोड करके सेलेक्ट कर देना है। अगर आप किसी फर्म या कंपनी के लिए कनेक्शन करवा रहे हो तो इसके लिए आपको ऑथोराइजेशन डॉक्यूमेंट भी अपलोड करना होगा और साथ में यहाँ पर मेंशन भी करना होगा। इसके बाद यहाँ पर कुछ नोट्स दिए हुए हैं, इसे आप अच्छे से पढ़ के समझ लें। इसके बाद नीचे आपको नेक्स्ट लिखा हुआ देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह का एक पेज खुलकर आ जाएगा। इस पेज में आपके इलेक्ट्रिसिटी ड्यूज के बारे में पूछा जाएगा। इसमें से किसी में अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी ड्यूज है तो आप इसे यहाँ पर मेंशन करोगे एस या नो क्लिक करके। इसके नीचे आपको डिक्लेरेशन देखने को मिलेगा। आगे बढ़ने से पहले आपको ये सारे डिक्लेरेशन एक्सेप्ट करना होगा। एक्सेप्ट करने के लिए यहाँ पर दिए हुए स्क्वायर बॉक्स पर आपको टिक करना है। इस स्क्वायर बॉक्स पर टिक करने का मतलब यह है कि ऊपर दिए हुए सारे डिक्लेरेशन आप एग्री कर रहे हो। इसके नीचे आपको फिनिश लिखा हुआ देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे आपका भरा हुआ फॉर्म यहाँ पर डिटेल के साथ पूरा दिखने लगेगा और इसके नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक प्रिंट का और एक पे करने का। आप यहाँ से अपने फॉर्म का प्रिंट आउट ले सकते हो। प्रिंट आउट लेने के लिए आपको प्रिंट पर क्लिक करना होगा और अगर आप पे करना चाहते हो तो पे पर क्लिक करके आप आगे बढ़ सकते हो। जैसे ही आप पे पर क्लिक करोगे, पे करने के लिए आपको बहुत सारे ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगर आप कार्ड से पेमेंट करना चाहते हो तो क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड को सेलेक्ट करें और अपने कार्ड के टाइप को सेलेक्ट करें। सेलेक्ट करने के बाद आप पे कर दें। यहाँ पर आपको और भी सुविधा दी गई है जैसे कि नेट बैंकिंग और कैश कार्ड वॉलेट, तो आपकी मर्जी, आप किसी से भी पे कर सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल को सेलेक्ट कर दे ताकि इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। धन्यवाद।